नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं सपने में कौवों का झुंड देखना। अगर आप कौवों का झुंड देखते हैं तो ये शुभ है या अशुभ है और इसका आपके जीवन पर क्या पड़ सकता है प्रभाव। तो चलिए वीडियो को प्रारंभ कर लेते हैं। लेकिन आपसे हमारा विनम्र निवेदन है, अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट बॉक्स में जय श्री राम लिखें ताकि प्रभु की कृपा आप पर बनी रहे और आपके जीवन में स्थिति सदैव मंगलमयी बनी रहे और आपके जीवन में सदैव भगवान का आशीर्वाद बना रहे। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, स्वप्न विज्ञान के अनुसार हर सपने का कुछ ना कुछ मतलब होता ही है। स्वप्न विज्ञान मानता है कि सपने हमारे भविष्य से जुड़े होते हैं, इसलिए सपने हमें भविष्य की जानकारी संकेतों के माध्यम से प्रदान करते रहते हैं। अब चलिए बात कर लेते हैं सपने में कौवे देखना। तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, पितृपक्ष में हम कौवों को बुला बुला कर खाना खिलाते हैं। ऐसा माना जाता है कि कौवे जो होते हैं उनमें हमारे पितरों का निवास होता है। अगर आपको सपने में कौवे दिखाई दें तो ये सपना आपको बताता है कि निश्चित ही आने वाले समय में आपके जीवन में कुछ विपरीत स्थितियाँ आ सकती हैं, जिसका संकेत आपके पूर्वज सपनों के माध्यम से दे रहे हैं। सपने में कौवों का झुंड देखना इस बात का संकेत होता है कि निश्चित ही आने वाले समय में आपके जीवन में कुछ ऐसी विपत्ति आ सकती है जिससे आपकी सामाजिक छवि धूमिल हो सकती है। इसका मतलब यही होता है कि समाज में आपके ऊपर धब्बा लगने के चांस रहते हैं। ज़रूरी ये नहीं होता है कि ये धब्बा बड़ा हो, हो सकता है ये क्षणिक मात्र हो, हो सकता है कि आपके माध्यम से कुछ ऐसा कार्य हो जाए जिससे आप समाज में कुछ क्षणों के लिए हंसी के पात्र भी बन सकते हैं। कुल मिला के कौवों का झुंड देखना इस बात का संकेत प्रदान करता है कि निश्चित ही आने वाले समय में आपके साथ कुछ ना कुछ ऐसा घटने वाला है जो आपको सामाजिक स्थिति में आपका स्तर थोड़ा डाउन कर सकता है। हमारी आशा है हमारी छोटी सी जानकारी आपके लिए महत्वपूर्ण रही होगी। धन्यवाद।